तो दोस्तों सैटेलाइट इमेजों के द्वारा कई बार कई सारे महत्वपूर्ण चीजों के बारे में जानकारी मिल जाता है। इवन दोस्तों सैटेलाइट इमेज तो ऐसे बातों का भी खुलासा कर देता है जो कोई अपने दुश्मन देशों के सामने रखना भी नहीं चाहता है। और इस बार सैटेलाइट इमेजों के रडार में आया Russia के S-350 vityaz नामक air defense system. बताया जा रहा है कि Russia के द्वारा निर्माण किया हुआ ये जो सिस्टम है इसका पहला Deployment हो चुका है। और दोस्तों आज के इस वीडियो में आप लोगों को बताऊंगा कि ये जो मिसाइल सिस्टम है इसका Deployment कहाँ हुआ, कब हुआ और ये जो मिसाइल सिस्टम है इसका ताकत कितना है। तो डिटेल में जानने के लिए वीडियो के आखिर तक बने रहिए और चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक जरूर कीजिए। तो दोस्तों S-350 air defense system को Russia के तरफ से निर्माण किया गया है। इस तरीके के सिस्टम को basically medium range surface to air missile कहा जाता है। और दोस्तों हाल ही में सैटेलाइट इमेजों में मिसाइलों के Deployment का जो खुलासा हुआ है वो असल में Algeria के तरफ से किया गया। बताया जा रहा है कि Algeria के द्वारा हाल फिलहाल में ही s-350 missile को Morocco के बॉर्डर के नजदीक Deploy किया गया है। इवन दोस्तों इसे मिसाइलों के सबसे पहले Deployment के रूप में भी देखा जा रहा है। पर दोस्तों इसके बारे में ना कभी Algeria के तरफ से जिक्र किया गया और ना ही कभी Russia के तरफ से कोई जिक्र किया गया। बेसिकली ये सभी दावे सैटेलाइट इमेजों के बेस पे सोशल मीडिया में किया जा रहा है। आपके जानकारी के लिए बता दूं, अब तक ना ही Algeria के तरफ से और ना ही Russia के तरफ से ये कंफर्म किया गया है कि कभी दोनों देशों के बीच में इन हथियारों का कोई डील हुआ है। पर Algeria के कुछ न्यूज मीडिया में हाल फिलहाल में Algeria के चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ के अधिकारियों के साथ मीटिंग के दरमियान उनके पीछे s-350 मिसाइलों के फोटोज को लगाया गया था। अब इससे एक तरीके से ये कंफर्म होता है कि शायद Algeria के द्वारा मिसाइलों को खरीदा गया है या फिर Algeria तक यह मिसाइल पहुंच चुका है। पर यह सैटेलाइट इमेज के खुलासे के बाद यह अब कंफर्म हो चुका है कि Algeria के पास ये मिसाइल है और Algeria इन मिसाइलों को खरीदा है। हालांकि दोस्तों अब बताया जा रहा है कि Algeria के मीडिया रिपोर्टों में जिन फोटोज को जारी किया गया था वो असल में साल 2019 के December 23 का है और उस दरमियान ही Algeria को s-350 मिसाइलों का डिलीवरी Russia के तरफ से किया गया था। दोस्तों सोशल मीडिया में s-350 मिसाइलों के Deployment के बारे में सैटेलाइट इमेजों से दावा तो किया जा रहा है, लेकिन अब तक किसी भी वरिष्ठ अधिकारी या ऑफिशियली इसे कंफर्म नहीं किया गया। पर रिपोर्टों में बताया जा रहा है कि शायद Algeria के तरफ से ही इसे सोशल मीडिया में वायरल किया गया या जानबूझ के इस तरीके से Deploy किया गया ताकि सैटेलाइट इमेजों में इसे जाना जा सके। और अगर ऐसा नहीं होता तो करीबन ढाई साल पहले अगर Algeria को Russia के तरफ से s-350 का डिलीवरी किया गया था तो अब तक क्यों ये पब्लिक के सामने नहीं आया। दोस्तों बताया जा रहा है कि Algeria के तरफ से डिलीबरेटली इसे इसलिए किया गया क्योंकि खबर यह है कि Morocco की तरफ से इसराइल से Barak MX जैसे सरफेस टू एयर मिसाइलों को खरीदा गया है और Algeria Morocco को यह जताना चाहता था कि उनके पास भी बेहतरीन सिस्टम है और बराक 8 को काउंटर करने का उपाय उनके पास है। दोस्तों Morocco और Algeria के बीच के अगर टेंशन को देखा जाए तो ये कोई ढका छुपा टेंशन नहीं है और कोई नया नहीं है। कई सालों से दोनों देशों के बीच में काफी टेंशन है और खास करके दोनों देशों के बीच में पॉलिटिकल मतभेद के साथ साथ सहारा को लेकर भी दोनों देशों के बीच में एक तरीके का डिप्लोमेटिक मतभेद है। दोनों देशों के द्वारा ही इन चीजों के ऊपर क्लेम किया जाता है, जबकि दोनों देश एक दूसरे के ऊपर अपने देश के अंदर हस्तक्षेप करने का भी इल्जाम लगाता है। हालांकि दोस्तों इन दोनों देशों के इस तरीके के रिश्ते के कारण दोनों देश अलग अलग गुट में भी है। एक तरफ जहां पे Algeria को Russia समर्थित देश के रूप में देखा जाता है तो वहीं पे Morocco अमेरिका और इसराइल के पक्षधारी देश है। Morocco के पास कई तरीके के अमेरिकी हथियार है तो वहीं पे Algeria के द्वारा ज़्यादातर बड़े हथियार Russia से ही परचेस किया जाता है। इवन दोस्तों अगर देखा जाए तो Russia अपने कई तरीके के नए और बड़े हथियारों को सबसे पहले Algeria को ही बेचा है। वहीं पे दोस्तों S-350 को भी इस तरीके के ही हथियार के रूप में देखा जाता है। दोस्तों S-350 को अगर देखा जाए तो इसे Vityaz भी कहा जाता है और ये एक medium range surface to air missile है, जिसके डेवलपमेंट और मैन्युफैक्चरिंग का काम Russia के डिफेंस कंपनी अल्माज आंते की तरफ़ से किया गया है। दोस्तों ये अल्माज आंते वही कंपनी है जो S three hundred, S four hundred और S five hundred जैसे मिसाइलों के डेवलपमेंट किया है। दोस्तों वहीं पे रिपोर्ट में ये भी बताया जाता है कि इन सिस्टमों के डेवलपमेंट का काम तो Russia की तरफ़ से 1990 के दशक में ही शुरू कर दिया गया था, लेकिन पहली बार मिसाइलों ने उड़ान साल 2013 में भरा था। दोस्तों दावे के मुताबिक ये जो सिस्टम है इसे पहली बार Russia के तरफ़ से मार्क्स एयर शो 2013 के एडिशन में मॉस्को में पब्लिक में लाया गया था और दिसंबर 2019 में ही Russia को अल्माज आंते के तरफ़ से पहले ऑपरेशनल s-350 vityaz मिसाइलों का डिलीवरी किया गया। दोस्तों बताया जाता है कि S-350 में इंटरसेप्टर मिसाइल के रूप में nine M ninety six E two guided missile का इस्तेमाल करता है, जो एक किलोमीटर के मिनिमम रेंज से लेके 120 किलोमीटर के मैक्सिमम रेंज तक काम कर सकता है। हालाँकि दोस्तों इसके अगर ऑल्टीट्यूड को देखा जाए तो ये पांच मीटर के ऊंचाई से लेके 30 किलोमीटर के ऊंचाई तक टारगेट को निशाना बनाने में सक्षम है। Nine M ninety six E two missile के अगर रफ्तार को देखा जाए तो अल्माज आंते का क्लेम है कि ये 1800 मीटर पर सेकंड या फिर कहे तो मार्क 5.3 के रफ्तार से उड़ान भर सकता है और इसका वजन करीबन 420 किलोग्राम है। मिसाइल का लंबाई 5.65 मीटर और डायमीटर करीबन 240 मीटर के आसपास है और इसमें करीबन 24 किलोग्राम के वॉरहेड रहता है। जबकि इसके अलावा नाइन एम नाइन्टी सिक्स के और एक शॉर्ट रेंज का मिसाइल भी इसमें इस्तेमाल होता है जिसे नाइन एम नाइन्टी सिक्स ई कहा जाता है, जो एक किलोमीटर के मिनिमम रेंज से लेके 40 किलोमीटर के मैक्सिमम रेंज तक काम कर सकता है। हालाँकि इसका भी ऑल्टीट्यूड का क्षमता मिनिमम 5 मीटर है, लेकिन मैक्सिमम करीबन 20 किलोमीटर तक है। इसके रफ्तार के बारे में कोई जानकारी नहीं है, लेकिन बताया जाता है कि इसका वजन 333 किलोग्राम है। हालाँकि इसका लंबाई भी कम है, करीबन 4.75 मीटर है और इसमें भी 24 किलोग्राम के वॉरहेड और इसका डायमीटर 240 मिलीमीटर है। इसके अलावा दोस्तों रिपोर्ट में यह भी बताया जाता है कि इसमें नाइन एम वन हंड्रेड सीरीज के भी एक शॉर्ट रेंज का मिसाइल इस्तेमाल किया जाता है, जिसका अधिकतम रेंज 10 किलोमीटर है और लंबाई करीबन 2.5 मीटर और डायमीटर काफी कम और करीब करीब 125 मिलीमीटर के आसपास है। मिसाइल सिस्टम में इस्तेमाल होने वाले नाइन एम नाइन्टी सिक्स सीरीज के मिसाइलों को अगर असल में डुअल पर्पज मिसाइल के रूप में देखा जाता है, जो एंटी मिसाइल और एंटी एयरक्राफ्ट दोनों के ही रोल को निभा सकता है। पर इसमें इस्तेमाल होने वाले नाइन एम वन हंड्रेड सीरीज के शॉर्ट रेंज गाइडेड मिसाइलों को बेसिकली एरियल थ्रेटों को न्यूट्रलाइज करने वाले मिसाइल के रूप में देखा जाता है, जिनमें एयरक्राफ्ट, अनमैन एरियल व्हीकल और कुछ क्रूज मिसाइल को निशाना बनाने का क्षमता इन मिसाइलों के पास है। दोस्तों S three मिसाइलों को बनाने के लिए Russia की तरफ़ से प्लेटफॉर्म के रूप में आठ बाई आठ ट्रक चैसिस बास सिक्स नाइन ज़ीरो नाइन का इस्तेमाल किया गया है, जो अधिकतम 80 किलोमीटर पर आवर के रफ्तार से दौड़ सकता है तो वहीं पे इसका अधिकतम रेंज करीब करीब 1000 किलोमीटर है। हर एक S-350 सीरीज़ के मिसाइल डिफेंस सिस्टम में कई तरीके के कंपोनेंट होता है, जिनमें टिपिकल कंपोनेंटों में तीन कंपोनेंट होता है, जैसे कि एक ट्रांसपोर्ट इरेक्टर लॉन्चर जिसे कि 50 पीई कहा जाता है, जो कि 12 मिसाइलों को फायर करने का कैपेबिलिटी रखता है, जबकि इसके अलावा एक 50 एन सिक्स रैडर सिस्टम होता है, जो रिपोर्टेडली 100 टारगेटों को हवा में ट्रैक करने में क्षमता रखता है और एक साथ आठ टारगेटों को साइमल्टेनियसली एंगेज कर सकता है। इस रडार का रेंज करीब करीब 200 किलोमीटर बताया जाता है, जबकि इसके अलावा जो थर्ड कंपोनेंट है उसे कमांड एंड कंट्रोल मतलब सी टू व्हीकल कहा जाता है, जिसे 50 के सिक्स भी कहा जाता है। बेसिकली ये एक कम्युनिकेशन और कंट्रोल स्टेशन होता है, जहां पे मिसाइलों के लॉन्च, मिसाइलों के रडारों के ट्रैकिंग जैसे काम को अंजाम दिया जाता है। फ़िलहाल दोस्तों, अगर Algeria की तरफ़ से मिसाइलों के डिप्लॉयमेंट के खबर को देखा जाए तो ये Algeria के तरफ़ से अपने टेरिटरी के अंदर ही Deploy किया गया है और जो satellite इमेज पब्लिक हुआ है उससे भी एक्सपर्टों का मानना है कि Algeria इसे अपने टेरिटोरियल डिफेंस के लिए ही Deploy किया है, ना कि ये कोई ऑफेंसिव डिप्लॉयमेंट है। जबकि दूसरी तरफ़ अगर Morocco के Barak MX जैसे मिसाइलों को देखा जाए तो फ़िलहाल रेंज के मामले में और रडार के ट्रैकिंग सिस्टमों के मामले में बराक सिस्टमों से आगे S-350 को ही देखा जा रहा है। लेकिन दोस्तों दूसरी तरफ़ अगर बराक सिस्टमों के अब तक के कैपेबिलिटी को देखा जाए तो इन्हीं सीरीज़ के बराक एट जैसे मिसाइल भारत भी इस्तेमाल कर रहा है और दूसरी तरफ़ बराक से एट के ही इंटरसेप्टर मिसाइल का इस्तेमाल आयरन डोम जैसे सिस्टमों में किया जाता है, जो बेसिकली दुनिया के सबसे इफ़ेक्टिव air defense system है और अब तक कई सारे मिसाइलों को, रॉकेटों को और अन्य टारगेटों को हवा में न्यूट्रलाइज कर चुका है। दोस्तों इसराइल की तरफ़ से निर्माण किया हुआ एयर डिफेंस सिस्टमों को दुनिया में सबसे अधिकतम इस्तेमाल किए जाने वाले सिस्टम के रूप में भी देखा जाता है। और दोस्तों अगर किसी एक देश की तरफ़ से मिसाइल डिफेंस सिस्टम को अब तक इफेक्टिवली इस्तेमाल किया गया है तो वो है इसराइल। पैलेस्टाइन की तरफ़ से इसराइल के ऊपर दागे जाने वाले ज़्यादातर रॉकेट, आर्टिलरीज और मोटार्स को इसराइल की तरफ़ से निर्माण किया हुआ इन मिसाइल डिफेंस सिस्टमों ने ही रोकता है और एक तरीके से इसराइल के नागरिकों के सुरक्षा का भी जिम्मा इन मिसाइल डिफेंस सिस्टमों के ही हाथ में है। ऐसे में दोस्तों S-350 को इस मामले में एटलीस्ट बराक MX जैसे सिस्टमों से आगे गिना नहीं जा सकता, जबकि दूसरी तरफ़ अगर देखा जाए तो Russia भी मिसाइल डिफेंस सिस्टमों में किसी भी तरीके से पीछे नहीं है और Russia की तरफ़ से भी S four hundred, S five hundred जैसे आधुनिक से आधुनिकतम और लॉन्ग रेंज से लॉन्ग रेंज तम मिसाइलों का डेवलपमेंट किया जा चुका है। तो दोस्तों ये था आज का वीडियो। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा तो लाइक कीजिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और साथ में बना हुआ बेल आइकन को ही प्रेस कर दीजिए ताकि आप मेरा वीडियो देख पाए सबसे पहले। जय हिंद।